ithy Friends मैं रिजू sahaj और वेलकम करता हूं को मैं चनल मुझूज का द्येक में तो फ्रेंज आज मैं एक एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहता हूं यह सकसेशśl होता है कि नहीं होता है यह मुझे कीजिए तो विदीयो तेख देखेगा तो सबसे पहले यह आप देखिये यह अनाल है और यह मलता है इन दोनों की सीच को मैं साथ एक ही यह कैपसुल की अंदर जो कैपसुल होता है उस capsule के अंदर एक साथ में गोलो करके देखना चाता हूँ कि उसमें जो plant बनता है वो कैसे बनता है और उसमें जो fruit होता है वो उस fruit में थोड़ी सी ts記 Niger डे आता है कि ने हुता है तो मैं आज में यहीय एक्सप्टरिमेंट इस फीजो में दखान हूं कि काफ़ी सारे वीजो में देखा ह्या तो वीजो जो है वो लास्ट तक देखेगा तो सबसे पहले कि अंग देखिए आनाल है इसको में आगर लूँनगा कि कि अब देखिए इसको मैंने काट लिया है यहां से एक सीद मैं निकाल लूँगा और इसको भी मैं काट लेता हूं यह आप देखिए यह मालता है इसको भी मैं काकूंगा कि अब देखिए तो फ्रेंज सबसे पहले मालता की अंदर जो सीद है वो मैं निकाल लूँगा इस तरह से इसको लख दूँगा इसे और उसके बाद इसको नहीं से साइड में रख दूँगा और उसके बाद अनार का एक सीद में ले लूँगा इस तरह से और उसके बाद यह आप देखिए यह एक कैपसूल है और मैं इसको खुल लेता हूं इसके अंदर कुछ की नहीं है इसको खूल लिया है यह जो केपसूल है इसको मैंने खूल लिया है और अब मैं क्या करूंगा जो यह मता का सीध है इसके और बिंगर इसके बाद यह जो अनाद है इसको भी मैं एसे जो रशे वह निकल के सिर्फ इसका जो सीध है अब देखिए इसको भी में से इसके अंदर ऐसे डाल दूणगा और उसके बाद यह capsule को मैं वापस से बन कर दूँगा इस तरह से यह अब देखिए इसको मैंने वापस से बन कर जाया है और अब मैं क्या करूँगा यह सिर्फ और सिर्फ कोकोपीट है और कुछ नहीं है इस कोकोपीट में ही मैं लगाऊंगा इसको इस तरह से और उसके बाद थोड़ी सी पानी दे दूँगा ज्यादा पानी देनी की जुरूत नहीं कि वे कोकोपीट जो है उसमें नमी जो है वो बना रहता है तो ज्यादा पानी देनी की जुरूत नहीं तो अब मैं यह जो एलमोनियम होता है एलमोनियम की पौम होता है इसस इसको ऐसे कवर करेंगा और उसकी बाद इसको ऐसे कुछ दिन के लिए शाव में रखूँगा और देखते हैं इसमें से कौन सा प्लांट निकलता है तो जब इसमें से प्लांट निकल जाएगा तो ये वीजियो में आप लोगों की साथ जोड़िशर करूँगा तो तब तक के अब देखिए ये 25 दिन की बाद का रिजल्ट है और एक प्लांट ग्रो हो गया है ये अब देखिए लेकिन प्लांट जो है वो थोड़ा सा अलग मुझे दिख रहा है क्योंकि ये अनार का जो प्लांट निकलता है सीट से ये उस ताइट का भी नहीं है और लेमेन का जो माल अब देखिए जो प्लांट निकलता है ये उस ताइट का भी नहीं है थोरी सी बदलाब तो मुझे दिखाई दे रहा है लेकिन ये मुझे बाद में पता चलेगा अभी तो सिरी 25 दिन हुआ है और ये 25 दिन का रिजल्ट है ये आप देखिए ये 25 दिन की बाद का रिजल्ट है जो एल्मोनियाम फॉल्ड मैंने दिया था उपर वो मैंने हटा दिया है जब प्लांट ग्रो हो गया था तो वो मैंने हटा दिया था तो अभी मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा और देखते है ये प्लांट थोरी सी बदा हो जाए तो किस त कुछ दिन बाद मैं इसको धूप में रखूंगा तो यह प्लान जो है यह बड़ा हो जाएगा और बड़ा होने के बाद कौन सा प्लान होता है यही मैं देखना चाहता हूं तो विडियो में बने रहेगा तो अभी मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगा थोड़ी सी बदलाव जो आ जो छुका है अभी जो प्लान था , वह धूरा बदा हो गया है और काफी इसका लेफ है कि अभी मुझे इसका लगता है कि इसकी लेफ में थोरी बहुत सेंज्श हो रहा है क्योंकि जब अनार का प्लां निकलता है या फिर lemon का plant निकलता है वो सकता है यह lemon ना हो यह अनार ही उग गया हो लेकिन plant में मुझे होड़ा बहुत changes नजर आ रहा है लेकिन जो lemon है इस plant में कोई भी lemon की गुन नजर नहीं आ रहा है अभी तो शिरिफ अनर का ही लुक इसमें आ रहा है अनर का प्लांट जैसा है इसमें भी वही नजर आ रहा है यह तो मुझे ऐसा लगता है कि यह अनर का प्लांट ही है लेकिन जब यह प्लांट और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और इसमें से फूट आएंगे तो मैं य पुर इसे बद्रक्तरत अर्व प्षर ही है सकते हैं होता है तो इतना तो नहीं होता लेकिन इसका जो पत्ता है वह बहुत ही जढ़ा हो सब्सक्राइब नहीं भी हो सकता है या फिर यह अनार का प्लांट भी हो सकता है तो जब इसको मैं बढ़ा करूंगा इसमें जब फूट आएंगे तब मुझे पता चलेगा अगर फूट में कोई बदलाव आता है तो जो यह experiment है यह सक्सेस है अगर कोई बदलाव नहीं आएगा इसमें उसमें भी कोई सेंट्रिस नहीं होगा फूर्ट में तो यह एक्सपेरिमेंट प्रेमेंट ना करो तो ही अच्छा होगा तो अभी मैं इसको बहुत करूंगा और इसके इसके बाद जो फॉल ऐगा वो मैं देखूंगा उसम लेकिन तब तक के लिए हमें बहुत ही ज्यादा वेट करना पड़ेगा क्योंकि यह सीच्छे गुरूहा प्लांट है इसमें से फ़ल आने के लिए कम से कम तीन साल लग जाएंगे अगर मैं बहुत ही अच्छी तरह से इसको गुरू करूंगा तब भी तीन साल लग जाएंगे लेकिन हो सकता है इसके अंदर जो फूट है उसमें थोरी सी बदलाव आ जाए या पर नहीं भी आ सकता है तो ऐसा एक्सपेरिमेंट करना बेकार है ऐसा एक्सपेरिमेंट मत कीजी मैं सिर्फ करके देखना चाहते है जो प्लांट है उसमें थोरी सी सेंजिस होता है कि नहीं ह आ रहा है तो इस रिशाब से मुझा लगता है फूरी छोरी सी बदलाव आएगा अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं नहीं अगर बदलावाई तो是不是 experiment है फिर भी मैं कहता हूँ कि एसा एसा experiment करना है क्योंकर इसल्स के काफी ज़ादा हमें रुखना पड़ता है तीन साल, शाल साल हमें रुखना पड़ता है तो फ्रेंट्स उम्मिद करता हूं आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लेश से लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे सेनल को आप लोगों की पास पहुंचाए तो फ्रेंट्स मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू